एक कहावत है कि अगर आपको बुढ़ापा आनंद दायक निकालना है तो तांगी मजबूत होनी चाहिए, बुढ़ापा सानगी से कट जाता है अब तांगी मजबूत करने के लिए क्या करना होगा चलना फिर ना होगा घूमना टहलना होगा सैर करें मौर्णिंग वोक करें या इवनिंग वोक करें तो यही सब सोचते हुए हमने ले लिए ये ट्रेडमिल घर के लिए मैं पहले ही बता दूँ ये कोई स्पांसर्ड या प्रमोशनल वीडियो नहीं है जब मैंने सोचा घर के लिए ट्रेडमिल लेने का तो मेरे दिमाग में दो-चार बाती थी कि मुझे कॉम्पैक्ट साइज चाहिए मूवेबल और फूल्डेबल चाहिए ताकि स्पेस सेविंग हो जाए और जब मैंने रिसर्च करना शुरू किया तो काफी शुरूवात में तो यह त्रेडमिल पसंद भी आ गए और एकदम से मिल भी गई मुझे इसके रेटिंग अच्छी थी और बजट फ्रेंडली लगी मुझे आजकल वैसे वाकिंग पैट्स भी आ गए जो अंडर दे टेबल आप रख भी सकते हैं उनको स्टोरिज असान है लेकिन उनमें वह तो मैंने फिर उन पे ज्यादा ध्यान ने दिया मुझे ट्रेडमिल ही जाहिए थी घर के लिए तो यह वली ट्रेडमिल मुझे इसलिए पसंद आए क्योंकि फोल्डिबल है कॉम्पैक्ट है घर में स्पेस सेविंग हो रही है इसमें म्यूजिक आप अपना कनेक्ट कर सकते यह सब आप बड़े एंजोई कर सकते हैं तो मुझे देखते से ही पसंद आगे मुझे इस प्राइस रेंज में इतने फीचर इसी में थे इस वली ट्रेडमिल में और सबसे बड़िया बात इसमें कोई इंस्टॉलेशन का कोई जंजट नहीं था बस आपको प्लग इन करना ह और यहां गुट्टू को आज मेरा बनी बहुत खुश है क्यूरियस है एक्शली उसको लग रहे है कर में नया कुछ आय तो उसको भी जानने की क्या है यह जानने की क्या है अ अेजलेशन का क्या है झाल झाल एप लुट और पीछुन कानáेम मैं झालान को एका तूनाी हा हुआपट पिन खाला है अज efficiently है झाला कि एक सी कि पर जांवारा खाला माजनों, ओग झालार कर दिर Haha I नचे बाणना भुल है में प्रगभदिक लड़िक कमई ऊन्हीं ऑर टे दिए ज़ले हैं में एक बार काफी पहले ना मैं एक सलमान खान का इंटर्वी देख रही थी तो उसने बोला मैंने अपने बैडरूम में ही जिम बना रखा है तो बस मैं सोता हूँ जैसी उठता हूँ सामने मुझे अपने एक्ससाइज के सारे मशीन्स दिखते हैं तो मैं एक्ससाइज कर लेता हूँ ठक जाता हूँ फिर सो जाता हूँ तो मतलब मुझे वो कॉंसेप्ट अच्छा लगा कि आपके घर में ही जिम है जार सीपड़ के सारे मैं ही जी जी समग बदाए हूँ वॉक के अपने वैसे बहुत सारे फायदे हैं, जैसे दिल की बिमारियों का खत्रा कम हो जाता है, डायबेटीज के मरीजों को बहुत फायदा होता है, इस्पैशली टाइप टू डायबेटीज के लिए, दिमाग और मन शानत रहता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में अनर्जी बनी रहती है, मैमोरी बढ़ती है, डायमेंशिय का खत्रा कम होता है, मैंटली और इमोशनली आप बेटर फील करते हैं, बजन कंट्रोल करने में मदर मिलती है, एम्मूनिटी बूस्ट होती है, कम से कम 20 से 30 मिनेट्स वाक करना बहुत ज़रूरी है, आप फिर धीर बढ़ाते ही जाओ, बोढ़ापे में वाकिंग करना एक बहुत अची एकसाइज है, एक तुस्य बोन डेंसिटी बढ़ती है, इंप्रूव होती है, आपके जो जॉइंट्स हैं, वो लुब्रीकेटेड रहते हैं, फ्लेक्सिबल रहते हैं, क्योंकि चलते हैं तो जॉइंट स्कुष करते हैं, तो उससे वो बहतर काम करते हैं, आपके जो मसल्स हैं, वो स्ट्रेंथन होते हैं, आपका मैटन बॉलिजम जो है, बूस्ट होता है, और ब्लड शुगर लेवल रेगिलेट होता है, झाल शुङर